Maharashtra सरकार और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis को लेकर शिवसेना के मुखपत्र Saamna हमला बोला है। Saamna में कहा गया है कि devendra fadnavis लंगड़े घोड़े पर सवार होकर आए हैं, ज्यादा दिन टिक नहीं पाएंगे। Saamna में कहा गया कि बीजेपी समर्थित शिंदे गुट की सरकार ने विधानसभा में बहुमत परीक्षण जीत लिया है। इसमें खुशी हो या दुख हो, ऐसा कुछ नहीं है। जिन परिस्थितियों में शिंदे सरकार बनी है, उनके पीछे के प्रेरणा स्थलों को देखें तो महाराष्ट्र में दूसरा कुछ होगा, इसका विश्वास नहीं था। हिंगोली के विधायक संतोष बांगर विधानसभा अध्यक्ष पद के चुनाव तक शिवसेना के पक्ष में खड़े थे। 24 घंटों में ऐसा क्या हुआ कि विश्वास मत प्रस्ताव के समय ये निष्ठावान शिंदे कैंप में शामिल हो गए। शिवसेना में रहने की वजह से इस निष्ठावान विधायक का हिंगोली की जनता ने भव्य स्वागत किया था। वहीं बांगर सोमवार को शिंदे गुट में भाग गए, इसलिए विश्वास मत सिर्फ पानीपत में गिरा था। ऐसा नहीं है कि बल्कि प्रत्यक्ष महाराष्ट्र में भी कई विश्वास राव भाग गए। बहुमत परीक्षण के समय बीजेपी समर्थित शिंदे समूह को 164 विधायकों ने समर्थन दिया और विरोध में 99 मत पड़े। devendra fadnavis ने बहुमत परीक्षण सफल बनाने वाली अदृश्य शक्तियों का आभार माना है। Saamna में कहा गया है कि शिंदे कितने मजबूत महान नेता हैं, इस पर उन्होंने भाषण दिया, परंतु Fadnavis को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने से रोकने वाली अदृश्य शक्ति कौन है, यह सवाल महाराष्ट्र के समक्ष खड़ा है। विधानसभा में बीजेपी और शिंदे गुट ने विश्वास मत प्रस्ताव पास करा लिया। यह चुराया हुआ बहुमत है। यह कोई महाराष्ट्र की 11 करोड़ जनता का विश्वास नहीं है। शिंदे गुट पर विश्वास व्यक्त करने के दौरान बीजेपी के विधायकों का भी दिमाग विचलित हो गया। Fadnavis द्वारा दिए गए अभिनंदन भाषण के दौरान कर्ज मुक्त होने जैसा सीधे साधे उनके चेहरे पर स्पष्ट दिख रहा था। मैं फिर आया और औरों को भी साथ लेकर आया, ऐसा बयान इस मौके पर devendra fadnavis ने दिया, जो कि मजेदार है। इस तरह से वे आए वह उनके सपने में भी नहीं रहा होगा। पहले के 2.5 साल वे आए ही नहीं और अभी भी दिल्ली की तोड़ जोड़ से वे लंगड़े घोड़े पर बैठे हैं। Eknath Shinde मुख्यमंत्री है, यह उन्हें भूलना नहीं चाहिए। महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन हुआ, इसमें सिद्धांत, नैतिकता और विचारों का लवलेश भी नजर नहीं आता है। हम भी बाला साहेब ठाकरे के शिवसैनिक, ऐसा एहसास कराकर करीब 40 लोग विधिमंडल से बाहर निकलते हैं। पार्टी के आदेश को नजरअंदाज करके मतदान करते हैं, न्यायालय के आदेश का पालन नहीं करते। ऐसे गैर कानूनी लोगों के समर्थन से सरकार स्थापित करना और उस सरकार में दूसरे क्रमांक का पद स्वीकार करके अपने से कनिष्ठ नेता की प्रशंसा करना, इसी को Fadnavis की राजनीतिक प्रतिष्ठा का लक्षण समझा जाए क्या?
सत्ता का अमरपट्टा कोई भी साथ लेकर नहीं आया है। शिंदे की सरकार इसी तरह की है। सूरत, गुवाहाटी, गोवा से वो सरकार किसी कंकाल की तरह बीजेपी की एम्बुलेंस से ही अवतरित हुई। बहुमत परीक्षण जीतने के कारण अगले 6 महीने इस सरकार को खतरा नहीं है, ऐसा जिन्हें लगता है वे भ्रम में हैं। बीजेपी के लोग ही इस सरकार को पूर्व निर्धारित अनुसार नीचे गिराएंगे और महाराष्ट्र को मध्यावधि चुनाव की खाई में धकेलेंगे। शिंदे के बागी गुट को शुद्ध मकसद से सत्ता पर बैठाने जितना इन लोगों का मन बड़ा नहीं है। 106 विधायकों का मुख्यमंत्री नहीं बनता और 39 बागियों का मुख्यमंत्री बन जाता है। इसमें गोलमाल है, ऐसी जो चेतावनी पूर्व उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने दी, इसकी गंभीरता शिंदे गुट पर गए लोगों को ध्यान में आज तक नहीं आएगी, क्योंकि उनकी आंखें बंद है। लेकिन जब आएगी तब देर हो चुकी होगी। शिवसेना के विरोध और महाराष्ट्र द्रोह, इन सूत्रों के अनुसार शिंदे का जीर्णोद्धार हुआ है, इसलिए शिंदे के साथ गए विधायकों का भविष्य अंधकारमय है। शिंदे के कहे अनुसार शिवसेना भाजपा युति के मुख्यमंत्री होने की बात जानबूझकर लोगों में भ्रम फैलाने के लिए कही जा रही है। Bureau report, public news.